दोस्तों, आप अगर अपने वीवो के फ़ोन में जो ये स्क्रीन रिकॉर्डर मिलता है, इससे आप अपनी स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहे हैं, उसमें आपके में साउंड ही नहीं आता है, तो आप इस साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो इसके लिए आपको करना क्या है, कुछ छोटी सी सेटिंग करनी पड़ेगी। उसके लिए आपको यहाँ पे नीचे की ओर स्क्रॉल कर लेना है अपने फ़ोन में, और यहाँ पर जो ये रिकॉर्ड स्क्रीन का ऑप्शन दिखाता है, आपको इसी पर थोड़ी देर टैप करे रहना है, तो आपको इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा। या फिर आप क्या करिएगा, आप चले जाइएगा अपने फ़ोन की सेटिंग्स में, यहाँ पर करिएगा नीचे की ओर स्क्रॉल, यहाँ पर आपको एक शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन दिखाएगा, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद एस कैप्चर पे क्लिक करिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आप नीचे की ओर स्क्रॉल करिएगा तो यहाँ पे ये देखिए आपको दिखा रहा होगा रिकॉर्ड स्क्रीन करके सेक्शन, इसी में वो सारी सेटिंग्स यहाँ पे दिखा रहा है, ओके, जो वहाँ पे दिखा रहा था। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एक रिकॉर्ड साउंड का एक ऑप्शन दिखाएगा, आपको इस पे क्लिक कर लेना। यहाँ पे आपके में नन लगा होगा तभी आपके में कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, आपको इस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आपको दिखेंगे, तो आपको कौन सा साउंड चाहिए, सिस्टम साउंड या फिर माइक्रोफोन ऑडियो चाहिए या फिर system audio and microphone sound दोनों चाहिए। तो जो भी चाहिए आप उस हिसाब से अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप सिस्टम ऑडियो सेलेक्ट कर लेते हैं तो इससे क्या होगा, आप जो बोलेंगे वो साउंड नहीं आएगा आपके रिकॉर्डिंग में, ओके। बट जो सिस्टम साउंड होगा, इंटरनल ऑडियो होगा, वो आपके में रिकॉर्ड हो जाएगा। अगर आप ये सेलेक्ट कर लेते हैं माइक्रोफोन ऑडियो, तो फिर जो आप बोलेंगे वही रिकॉर्ड होगा केवल, और जो सिस्टम साउंड होगा, इंटरनल ऑडियो होगा, वो नहीं रिकॉर्ड होगा। अगर आप यहाँ पे ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं system audio and microphone sound, तो आपके में जो आप बोल रहे होंगे वो भी रिकॉर्ड होगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते टाइम, और जो इंटरनल ऑडियो सिस्टम ऑडियो होगा वो भी रिकॉर्ड होगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस, ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।